आज का मॉर्निंग का नाश्ता बहुत ही स्पेशल है तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कप के करीब चना दाल और एक कप के करीब चावल भिगो लिया था। तो काफ़ी अच्छे से चावल और चने दाल फूल चुके थे तो इसे मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे एक कप के करीब सूजी, एक कटोरी कटा हुआ पालक, एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज डालेंगे, हरी मिर्च अपने हिसाब से डालें, कम या ज़्यादा तीखा, लहसुन डालेंगे दो से तीन लहसुन की कलियाँ कटिंग की हुई, हल्दी डालेंगे दो छोटे चम्मच, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। नमक डालने के बाद सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने से पहले इसमें हम थोड़ा पानी ऐड करेंगे। पानी हमें ज़्यादा नहीं ऐड करना है, बैटर को हमें ज़्यादा पतला नहीं करना है। तो मैंने इसमें आधा ग्लास के करीब पानी डाला हुआ है। अब इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देख सकते हैं मैंने कुछ इस तरीके से मिक्स किया हुआ है। तो इसका आप मिश्रण देख सकते हैं, ना ज़्यादा पतला है और ना ज़्यादा गाढ़ा है। तो ये बहुत ही स्पेशल नाश्ता होने वाला है। इसे मैं मॉर्निंग में बना रही हूँ ताकि बच्चे भी इसे अपना लंच बॉक्स में लेके जाएं और घर पे भी खाना हो जाए। तो आप जब भी अगर बच्चों लोग के लिए बनाते हैं लंच बॉक्स के लिए तो इसमें काफ़ी सारी सब्जियां डाल दें। मेरे पास ज़्यादा सब्जियां नहीं थी तो मैंने थोड़ा बहुत सब्जियां डाला हुआ है। अब इसमें हम ऐड करेंगे दही। तो यहाँ मैं खट्टी दही का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो आधा कप के करीब मैंने इसमें दही डाला हुआ है। तो अभी इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। ये नाश्ते को और भी टेस्टी बनाने के लिए हम इसमें तड़का लगा लेंगे। तड़का पैन में मैंने तेल गरम कर लिया है, उसमें डाला है सरसों के दाने, कड़ी पत्ते और सूखी लाल मिर्च। यहाँ मैं सूखी कड़ी पत्ते का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास ताज़ी कड़ी पत्ते हैं तो आप उसे भी डाल सकते हैं। मेरे यहाँ पे नहीं है तो जब भी कड़ी पत्ते आते हैं तो मैं इसे तोड़कर सुखा लेती हूँ। तो बस इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। ये हमारा मिश्रण तैयार हो चुका है। तो अब मैंने गैस पे रखी है एक तवा। तवे पे मैं तेल लगा रही हूँ, आप चाहें तो इसमें आप घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब जो मिश्रण हमने बना के रखी थी तो एक बर्तन से इसे हम डालेंगे और धीरे धीरे इसे हमें फैलाते जाएंगे। तो ना तो इसे हमें ज़्यादा मोटा रखना है और ना ही ज़्यादा पतला रखना है, तो मीडियम हम रखेंगे और इसे हम उलट पुलट करते हुए अच्छे से सेक लेंगे। तो देख सकते हैं एक तरफ काफ़ी अच्छे से सेक चुकी है। अब हम थोड़ा इसमें ऑयल लगा लेंगे और इसे हमें अच्छे से दबाते हुए सेक लेना है। तो दूसरी तरफ भी काफ़ी अच्छे से सेक चुकी है, तो इसे अब हम बाहर निकाल लेते हैं। तो बस इसी तरीके से हमें सारे नाश्ते को बना लेना है। तो मैं आपको दूसरा भी बनाकर दिखा देती हूँ। तो तवे पे तेल लगाने के बाद मैंने फिर से मिश्रण डाला हुआ है, इसे मैं धीरे धीरे फैला लेती हूँ और इसे हमें मीडियम लो टू फ्लेम पे पकाना है ताकि बीच में कच्चा ना रहे। तो इसे हमें दो से तीन मिनट तक ध्यान देते हुए पकाना है। तो देख सकते हैं एक तरफ काफ़ी अच्छे से पक चुका है, दूसरी तरफ हम तेल लगा लेंगे।
तो फाइनली हमारा दूसरा भी तैयार हो चुका है। तो चलिए इसे हम फटाफट से प्लेटिंग कर लेते हैं। तो चावल और चने दाल और सब्जियों से बनी हुई बहुत ही हेल्दी नाश्ता है। बच्चों को भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी अगर आप इस तरीके से बना के दीजिएगा तो। लंच बॉक्स में भी बच्चे सारे ख़त्म करके आएँगे। तो अगर बच्चे रोज़ रोज़ रोटी खाकर बोर हो चुके हैं तो कुछ अलग बनाकर आप दे सकते हैं कुछ इस तरीके से। तो आप इसे जब भी बनाएं तो इसमें काफ़ी सारी सब्जियां डाल दें। तो मैं इसे आपको दिखाती हूँ कितना मुलायम एकदम बन के तैयार हो चुका है। तो इसके साथ मैंने तीखी चटनी बनाया हुआ है। चटनी है साबुत धनिया और चने दाल की तीखी चटनी और साथ में टमाटो केचप है। तो चलिए फिर से मिलते हैं अगले।